ठीक है, तो आज का हमारा टॉपिक है childrenwithdifficultcircumstances। क्लास शुरू करने से पहले मैं आपको बता दूं, कुछ भी लिखने की जरूरत नहीं है। क्लास के नोट्स आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दिए जाएंगे, वहां से आप डायरेक्ट डाउनलोड कर सकते हैं। तो शुरू करते हैं हमारा preventive medicine in obstetrics, paediatrics and geriatrics वाले चैप्टर का अगला topic, that is childrenwithdifficultcircumstances। Childrenwithdifficultcircumstances का मतलब क्या होता है? ऐसे बच्चे जो मुश्किल हालात में रहते हैं या जो मुश्किलों में हैं, वो कौन-कौन से हैं। एक्चुअली इस पे इन्यूमरेट वाला क्वेश्चन आ जाता है आप लोगों को, तो थोड़ा सा पता होना चाहिए कि कौन-कौन से बच्चे आते हैं childrenwithdifficultcircumstances में। तो भाई एक तो हो गए होमलेस बच्चे या अबैंडन्ड चिल्ड्रन, ऐसे बच्चे जिनके पास घर नहीं है, या ऐसे बच्चे जिनको अबैंडन कर दिया गया है, घर से निकाल दिया गया है या घर पे अब उनके कोई नहीं रहा, ऐसे बच्चे, दैट इज होमलेस या अबैंडन चिल्ड्रन। ऐसे बच्चे जिनके पेरेंट्स सेपरेट हो गए हैं या ऐसे बच्चे जिनके पेरेंट्स उनका ख्याल नहीं रख सकते हैं, वो भी childrenwithdifficultcircumstances में आएंगे। भाई ये childrenwithdifficultcircumstances हम पढ़ क्यों रहे हैं? childrenwithdifficultcircumstances हम इसलिए पढ़ रहे हैं क्योंकि ये जो बच्चे होंगे ना, इनकी ग्रोथ, डेवलपमेंट, ये सब कुछ उतना अच्छा नहीं हो पाएगा क्योंकि इनको वो नॉर्मल सर्कमस्टेंसेस या नॉर्मल एनवायरनमेंट नहीं मिल रहा है। इसीलिए हम उन बच्चों के बारे में पढ़ रहे हैं जो डिफिकल्ट सर्कमस्टेंसेस में रहते हैं और उनके लिए फिर सरकार पॉलिसीज बनाती है। तो होमलेस और अबैंडन्ड चिल्ड्रन तो हो ही गए, ऐसे बच्चे जिनके पेरेंट्स अलग हो चुके हैं या उनका ख्याल नहीं रख सकते हैं। उसके बाद इंपॉर्टेंट आता है माइग्रेंट्स, रिफ्यूजी या स्ट्रीट चिल्ड्रन। माइग्रेंट मतलब माइग्रेटरी पॉपुलेशन जो होती है उनके साथ बच्चे आ जाते हैं। अब जब माता-पिता का ही ठिकाना नहीं रहता उस वक्त, तो बच्चों का ख्याल उतने अच्छे से रख नहीं पाते हैं। या फिर जो रिफ्यूजी फैमिलीज होती हैं जो बॉर्डर से इस तरफ उस तरफ होती हैं, उसमें भी वही रहता है कि उनका ठिकाना ठीक से नहीं रहता, बच्चों का ख्याल कैसे रख पाएंगे। या फिर स्ट्रीट चिल्ड्रंस जो होते हैं, जो माता-पिता रोड पे रहते हैं, जिनके पास बहुत ज़्यादा पैसे नहीं हैं, बच्चे भी रोड पे रहते हैं, वो भी बच्चे डिफिकल्ट सर्कमस्टेंसेस में बड़े होते हैं, तो उनमें भी परेशानियां रहती हैं। तो ये भी आपका माइग्रेंट्स या रिफ्यूज या स्ट्रीट चिल्ड्रन, ये भी डिफिकल्ट सर्कमस्टेंसेस में आ जाएंगे। उसके बाद आता है ऐसे बच्चे जिनके साथ कोई क्राइम हुआ हो या फिर ऐसे बच्चे जो ट्रैफिकिंग का शिकार हुए हों। ट्रैफिकिंग मतलब यहाँ से वहाँ उठा के बच्चों को बेच दिया जाता है, जैसे दूसरे देशों से बच्चों को एक्सपोर्ट कर दिया जाता है, बेच दिया, इलीगली बेच दिया जाता है, तो ट्रैफिकिंग उसको कहते हैं। तो ट्रैफिकिंग ऑफ द चिल्ड्रन, इसका शिकार हुए हों या किसी अपराध का शिकार हुए हों, तो ऐसे बच्चे भी डिफिकल्ट सर्कमस्टेंसेस में आते हैं। उसके अलावा जो सेक्स वर्कर्स होती हैं उनके बच्चे, या जो जो पेरेंट्स जेल में हैं उनके बच्चे, या फिर ऐसे बच्चे जो बॉन्डेज या प्रोस्टिट्यूशन में है। प्रोस्टिट्यूशन तो आपको पता है कि आ, बहुत छोटी उम्र से अगर प्रोस्टिट्यूशन में ढकेल दिया गया हो ऐसे बच्चे, या फिर जो बंधुआ मजदूर नहीं होते हैं जो कि भैया हमने तो घर में रख लिया, ये हमारी मजदूरी करेगा, अब जिंदगी भर यही करेगा, ऐसे भी होता है एक्चुअली। तो बॉन्डेजेस में है या प्रोस्टिट्यूशन में है, ऐसे बच्चे भी childrenwithdifficultcircumstances में आते हैं। उसके अलावा ऐसे बच्चे जिन्हें कोई टर्मिनल डिजीज हो गई है, कोई बहुत खतरनाक बीमारी हो गई हो, या फिर ऐसे बच्चे जिनमें कोई डिसेबिलिटीज वगैरह हो, वो सभी childrenwithdifficultcircumstances में आते हैं। इनका ग्रोथ एंड डेवलपमेंट उतने अच्छे से नहीं हो पाता है, इसीलिए सरकार को इनके लिए अलग से पॉलिसीज बनानी पड़ती है, सरकार इनके लिए अलग से सर्विसेज प्रोवाइड करती है, प्रोग्राम्स बनाती है, जिससे इनका भी उद्धार हो सके। तो हमको एटलीस्ट इनके नाम पता होने चाहिए। उसके बाद जब हम ये पढ़ रहे थे ना, दैट वाज चाइल्ड ट्रैफिकिंग या विक्टिम ऑफ क्राइम, इसके तहत ना कुछ एक्ट्स जरूर पढ़ लेना। एक होती है ujjawalascheme. ujjawalascheme क्या होती है कि इसको हम करते हैं चाइल्ड ट्रैफिकिंग को रोकने के लिए, उसके अलावा बच्चों को रेस्क्यू करने के लिए, रिहेबिलिटेट करने के लिए, रिपार्टिएशन करने के लिए हम ujjawalascheme का इस्तेमाल करते हैं। ujjawalascheme कैसे याद रखोगे? तो अगर आप देखो तो इसमें तीन ए आ रहे हैं, एक ए, दो ए, तीन ए, तीन ए, ए फॉर एबडक्शन, एबडक्ट करना यानी कि उठा लेना, तो उठा लेते हैं, उठा के कहीं और बेच देते हैं, दैट इज चाइल्ड ट्रैफिकिंग। तो चाइल्ड ट्रैफिकिंग को प्रिवेंट करने के लिए और चाइल्ड ट्रैफिकिंग से बच्चों को रेस्क्यू करने के लिए ujjawalascheme होती है। याद रखना मैंने कैसे प्रोनाउंस किया, ujjawala, कितने सारे मैंने ए लगाए, ए फॉर एबडक्शन, एबडक्शन मतलब उठा लेना, उठा लेना मतलब चाइल्ड ट्रैफिकिंग, तो ऐसे याद कर सकते हो। उसके अलावा इमोर्टल ट्रैफिक प्रिवेंशन एक्ट भी था जो कि 1956 में आया था, वो भी ऐसे बच्चों के ख्याल रखने के लिए होता है। उसके अलावा चिल्ड्रन एक्ट 1963 भी आया था, वो भी ऐसे बच्चों के लिए था। तो एटलीस्ट इन एक्ट्स का नाम याद रखना और ईयर भी याद रखना। वैसे मैं हमेशा नहीं कहता कि ईयर याद रखो, लेकिन भाई साहब यहाँ पे 1956 और 1960 ये ईयर याद रखना, क्योंकि क्वेश्चन आ चुका है, एमसीक्यू आ चुका है, ठीक है। तो 56 और 60, तो ये दो चीज याद रखना, इमॉर्टल ट्रैफिक प्रिवेंशन एक्ट और चिल्ड्रंस एक्ट।
तो ये तो हो गए childrenwithdifficultcircumstances और थोड़ी सी एक्ट्स या स्कीम्स जो उनके लिए की गई हैं। इसके अलावा तो ये तो आपको इन्यूमरेट अगर क्वेश्चन आता है तो ये आप लिख सकते हो। इसके अलावा थोड़ी सी और जानकारी, थोड़ा childrights के बारे में भी एक बार एमसीक्यू आया था तो वो भी मैंने डाल दिया था। अलग-अलग राइट्स होती हैं, right to express themselves, right to recreate, right to name themselves और फॉर देयर नेशनैलिटी, ये सभी राइट्स होते हैं बच्चे के जो कि आप उनसे नहीं छीन सकते। ठीक, उसके अलावा कुछ आर्टिकल्स जिसमें एमसीक्यू आए हैं, तो भारत के संविधान के तहत article21a ये कहता है कि 6 से 14 साल के बच्चा, अ, कानूनन अधिकार है फ्री एजुकेशन का। उसके अलावा article24 ये कहता है कि आप उसको हजार्डियस एनवायरनमेंट में नहीं डाल सकते 14 साल की उम्र तक। इनफैक्ट ये हमने फैक्ट्री एक्ट में भी पढ़ा था कि 14 से कम उम्र का है तो हजार्डियस एनवायरनमेंट में काम नहीं करा सकते, इनफैक्ट काम ही नहीं करा सकते 14 से कम में। तो, तो इसको कैसे याद करेंगे, 2414, 2414। तो 14 साल से पहले हजार्डियस एनवायरनमेंट में काम नहीं करा सकते आप, ये article24 कहता है। ठीक, उसके बाद article45 कहता है कि कंपलसरी एजुकेशन आपको प्रोवाइड करानी है हर बच्चे को एटलीस्ट 14 साल तक। समझ गए? तो 14 इयर्स तक आपको 45 आर्टिकल के तहत कंपलसरी एजुकेशन प्रोवाइड करानी है। समझ गए? तो ये कुछ आर्टिकल हैं जिनको याद रखना, क्योंकि इन पे भी एमसीक्यू आपको आ चुके हैं, तो ये आपको पता होनी चाहिए। ठीक, अब सवाल ये आता है कि भाई आपने ये तो देख लिया कि भाई childrenwithdifficultcircumstances क्या है, आपने कुछ स्कीम्स के बारे में भी पता कर लिया, आपने childrights के बारे में पता कर लिया, आपने article21, 24 और 45 के बारे में भी देख लिया। ठीक है, अब एक नई स्ट्रैटेजी आई है। याद है हमने बैटर्ड बेबी सिंड्रोम भी पढ़ा था और अभी childwithdifficultcircumstances भी पढ़ा। तो इन लोगों के उद्धार करने के लिए या इनका बचाव करने के लिए, क्योंकि यहाँ पे देखो, यहाँ पे भी बच्चों के साथ वायलेंस हो रहा है और वहाँ पे बैटर्ड बेबी सिंड्रोम में भी बच्चों के साथ वायलेंस हो रहा था, तो उन सब का बचाव करने के लिए एक नई स्ट्रैटेजी आई है जिसको कहते हैं inspirestrategy. ये inspirestrategy क्या होती है? इसके तहत सरकार ने कई पॉलिसीज और प्रोग्राम शुरू किए गए किए हैं जिससे कि वायलेंस अगेंस्ट चिल्ड्रन खत्म हो सके। तो inspirestrategy किस लिए शुरू की गई? इसमें 7 स्ट्रेटजी सरकार कर, करती है जिससे कि वायलेंस अगेंस्ट चिल्ड्रन खत्म हो सके। ठीक, तो ये 7 स्ट्रेटजी के तहत क्या-क्या चीजें करती है सरकार और क्या-क्या लोगों को करना चाहिए जिससे कि बच्चों के अगेंस्ट हिंसा नहीं हो।
पहली चीज कि भैया जितने भी लॉज हैं, जितने भी कानून हैं, उनका ढंग से इम्प्लीमेंटेशन हो और इन्फोर्समेंट हो। यानी कि देखो कानून तो बहुत सारे हैं, जैसे फैक्ट्री एक्ट कहता है कि चौदह साल से कम उम्र के बच्चे को आपको फैक्ट्री में काम नहीं कराना। इनफैक्ट हमने अभी इससे पहले ही पढ़ा था कि भैया ujjawalascheme है, उसके अलावा चिल्ड्रन एक्ट है, ये सभी एक्ट और लॉज हैं तो, पर क्या इनका इम्प्लीमेंटेशन या इनको इन्फोर्स लोगों पे किया जाता है? अगर नहीं किया जाता तो हमको करना है। सबसे पहला I for implementation and enforcement of law. फिर एन, सेकेंड अल्फाबेट क्या है? N. N is for norms and values. आपको ना सरकार के द्वारा आपने नॉर्म्स और वैल्यूज सेट कर दी गई हैं कि भैया इतने क्राइटेरिया तो सेट कर दिए गए, इस हिसाब से नॉर्म्स और वैल्यूज सेट कर दी गई कि इतना तो एक बच्चे को मिलना चाहिए, इतना ख्याल तो रखना चाहिए, इतनी एजुकेशन तो मिलनी चाहिए। तो नॉर्म्स एंड वैल्यूज भी सेट कर दी हैं सरकार ने, तो इस पे भी पालन होना चाहिए। उसके बाद तीसरा इंस्पायर का एस। एस से क्या होता है? एस से होता है सेफ एनवायरनमेंट। तो बच्चों को हमको सेफ एनवायरनमेंट प्रोवाइड कराना है जिससे कि उनका ग्रोथ एंड डेवलपमेंट अच्छा हो सके। हमने पढ़ा अभी childrenwithdifficultcircumstances, उनके लिए ही तो ये भी है कि भैया उन रोड पे रह रहे हैं या रिफ्यूजी कैंप्स में रह रहे हैं, तो उनको एक सेफ एनवायरनमेंट प्रोवाइड कराना है आपको, जिससे उनकी अपब्रिंगिंग अच्छे से हो सके। ठीक, उसके बाद इंस्पायर का जो पी होता है, ये पी होता है पेरेंट एंड केयरगिवर सपोर्ट। यानी कि सरकार ये कहती है कि जो पेरेंट्स हैं, बच्चों के माता-पिता हैं या बच्चों के जो केयर गिवर्स हैं, उनको भी सपोर्ट प्रोवाइड कराना है through various policies and services, कि जिससे कि वो बच्चे से बच्चे का बेहतर ढंग से ख्याल रख सके। ठीक, इंस्पायर का जो आई होता है, आई स्टैंड्स फॉर इनकम। तो इनकम और इकोनॉमिक स्ट्रेंथनिंग भी करनी है हमको बच्चों की फैमिली की, उनके लिए पैसे प्रोवाइड करने हैं, उनको इकोनॉमिक स्टेबिलिटी प्रोवाइड करनी है, जिससे बेहतर तरीके से उनकी अपब्रिंगिंग हो सके, उनकी एजुकेशन हो सके, हर चीज़ अच्छे से हो सके। मैं ये नहीं कहता कि भाई पैसा ही सब कुछ है, जिनके पास पैसा नहीं होता उनकी अपब्रिंगिंग अच्छे से नहीं होती, लेकिन हाँ बहुत कम है तो परेशानी होगी ना यार, तो उन लोगों को तो आपको हेल्प करनी पड़ेगी कि बच्चों का ठीक से ख्याल रख सके, बच्चों की न्यूट्रिशन के लिए, बच्चों की एजुकेशन के लिए, हर चीज़ के लिए। इसीलिए उनकी इकोनॉमिक और इनकम स्ट्रेंथनिंग भी ज़रूरी है। तो इंस्पायर के आई तक तो हम पहुंच गए थे, अब आते हैं आर पे।
R stands for response and support services. तो देखो आ, आपको पता चलता है कि कहीं बच्चे के साथ कोई क्राइम हुआ है, बच्चे की ट्रैफिकिंग हो रही है, बच्चों के साथ कुछ गलत हो रहा है, तो उसके लिए ना सरकार द्वारा रिस्पॉन्स एंड सपोर्ट सर्विसेज भी प्रोवाइड की जाती हैं inspirestrategy के तहत, जिसके थ्रू आपको उसी वक्त रिस्पॉन्स करना है बच्चे के लिए, और जिन बच्चों के साथ एक्ट हो चुका है, फॉर एग्जांपल विक्टिम्स हैं, वो हिंसा हुई है उनके साथ, तो उनको सपोर्ट भी प्रोवाइड करना है। तो support services and response services भी सरकार प्रोवाइड करेगी inspirestrategy के द्वारा। और सबसे आखिरी दैट इज इंस्पायर का जो ई होता है, E stands for education and life skills. तो सब कुछ कर दिया आपने, आपने लॉज इन्फोर्स कर दिए, नॉर्म्स एंड वैल्यू सेट कर दी, अच्छा एनवायरनमेंट दे दिया, अपने पेरेंट्स को आर्थिक रूप से भी मदद कर दी, उसके अलावा सपोर्ट भी प्रोवाइड कर दिया। सबसे मेन चीज क्या है, बच्चों को एजुकेशन प्रोवाइड करना है और इनफैक्ट उनको लाइफ स्किल्स भी सिखाने हैं जिससे आगे जाके वो जिंदगी में कुछ बेहतर कर सके। तो एजुकेशन एंड लाइफ स्किल्स भी inspirestrategy के तहत आते हैं। ठीक, तो याद रखना एकदम नई स्ट्रेटजी है ये inspirestrategy, तो इस पे आपको अलग से शॉर्ट नोट आ सकता है और एमसीक्यूज तो बहुत ज्यादा चांसेस हैं कि इस पे एमसीक्यू आपको आएगा। ठीक, तो inspirestrategy आपको पता होनी चाहिए। तो भाई ये था आपका childrenwithdifficultcircumstances. अगर मैं बात करूं सवाल की, तो थ्योरी एग्जाम जो है, थ्योरी एग्जाम में तो आपको एज सच बहुत ही पटकी क्वेश्चन है, आएगा भी तो आपको वेरी शॉर्ट नोट आ सकता है और वेरी शॉर्ट नोट में आपको enumerate childrenwithdifficultcircumstances इस पे क्वेश्चन आ सकता है। ठीक, अगर मैं बात करूं वाइवा की, तो वाइवा के लिए एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, दैट इज कि भैया childrenwithdifficultcircumstances बताओ कौन-कौन से होते हैं। और एक और क्वेश्चन है दैट इज आपसे वाइवा में पूछ लिया जाता है, हाँ भाई बताओ ujjawalascheme क्या होती है। उजाला, क्या ये उज्ज्वला है? नहीं। या फिर आपसे बोल दिया जाता है अच्छा बताओ कि ujjawalascheme क्या होती है। उज्ज्वला, क्या ये उजावला है? नहीं, ये उज्ज्वला है। ये दोनों ही स्कीम नाम मिलते जुलते हैं लेकिन ये उजावला नहीं है। क्या है ये अभी हम देखेंगे। और भी आपसे वाइवा में पूछ सकते हैं सवाल, दैट इज कि आपसे आर्टिकल का नाम पूछ सकते हैं और आपसे बोल सकते हैं कि भाई ये आर्टिकल किस चीज के लिए है ये बताओ। और वाइवा में एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो पूछा जाना ही है आपसे अब, दैट इज inspirestrategy क्या होती है ये बताओ। ठीक, उसके बाद एमसीक्यूज की बात करें तो जितने भी अंडरलाइन पोर्शन है हमारे नोट्स और स्लाइड्स में वो सभी अलग-अलग पीजी एंट्रेंस एग्जाम में पूछे गए एमसीक्यूज हैं। तो एमसीक्यू हमको ujjawalascheme पे आया था, एमसीक्यू हमको इमोर्टल ट्रैफिक प्रिवेंशन एक्ट पे आया था और एमसीक्यू हमको चिल्ड्रंस एक्ट के ईयर पे भी आ चुका है। ठीक, उसके बाद हमको आर्टिकल्स पे भी एमसीक्यू आया है कि 21 किसके लिए, 21 ए किसके लिए होता है, 24 किसके लिए होता है और 45 किसके लिए होता है। इनफैक्ट हमको चिल्ड्रंस एक्ट पे भी एमसीक्यू आया हुआ है, तो ये भी आपको पता होना चाहिए, चिल्ड्रंस राइट पे, सॉरी। उसके बाद inspirestrategy, भैया inspirestrategy पे तो एमसीक्यू आना ही आना है अब, तो इसको याद रखना। अब याद है हमने अभी अभी बात की थी कि भाई ujjawalascheme is not Ujala scheme and ujjwalascheme, तो वो क्या होती है? तो ये एक छोटू सा टॉपिक आपको देख लेना कि भाई ujalascheme इज डिफरेंट, ujjwalayojna या ujjwalascheme इज डिफरेंट और ujjawalascheme जो अभी हमने पढ़ी दैट इज डिफरेंट। नाम मिलते जुलते हैं लेकिन तीनों अलग-अलग हैं। तो क्या है ये? पहले शुरुआत करते हैं हम उजाला से। उजाला क्या है? उजाला का मतलब क्या होता है? उजाला का मतलब भाई घर में उजाला कर दो, खिड़की खोल दो, घर में उजाला हो जाएगा। उजाला मतलब क्या? लाइट। तो ujjawalascheme के तहत करीब 20 वॉट की एलईडी ट्यूबलाइट्स प्रोवाइड की गई गरीबों को और 5 स्टार रेटेड फैंस भी प्रोवाइड किए गए, जिससे कि जो उनके घरों में उजाला हो सके और बिजली की खपत भी कम हो सके। तो सरकार के द्वारा जो ujjawalascheme शुरू की गई थी, उजाला, उजाला किससे होता है? बल्ब से। तो ये जो बल्ब है ये याद रखना उजाले के लिए, तो एलईडीज प्रोवाइड की गई थी, एलईडी लाइट्स। उजाला का फुल फॉर्म भी होता है Unnat Jyoti by affordable LEDs for all. U से उन्नत, जे फॉर ज्योति, ए से अफोर्डेबल, एल से LED, A for all. Unnat Jyoti by affordable LEDs for all. इसके तहत क्या किया गया? ujjawalascheme के तहत एलईडी लाइट्स और फैन बांटे गए थे गरीबों को, जिससे कि उनको एफिशिएंट लाइट पावर सेविंग पे मिल सके। ठीक, तो दैट वाज ujjawalascheme. तो ujjawalascheme से क्या हो गया? ujjawalascheme से घर में उजाला हो गया। उजाला हो गया यानी कि घर में लाइट आ गई। तो लाइट कौन सी? एलईडी ट्यूबलाइट्स प्रोवाइड की गई थी। समझ गए? तो एलईडी लाइट्स प्रोवाइड कर दी गई। UJJWALA, ujjwala yojana क्या होती है? तो उज्ज्वला क्या होता है? उज्ज्वलित, वो बोलते थे ना दीप उज्ज्वलित कर दो, दिया लगा दो, दिया उज्ज्वलित कर दो, उज्ज्वलित यानी जलाना, दिए को जला दिया। तो वैसे ही याद कर सकते हो कि भाई ujjwalayojna के तहत कुछ जलाया गया होगा। तो गरीबों के घर में क्या लकड़ी वगैरह जलाते हैं, कंडे वगैरह जलाते थे, उससे बहुत स्मोक होता था। तो स्मोकलेस चूल्हे के लिए सरकार ने शुरू की ujjwalayojna, जिसके तहत उनको गैस की टंकी प्रोवाइड की गई बिलो पॉवर्टी लाइन फैमिलीज वालों को। तो उनको गैस की टंकियां प्रोवाइड की गई जिससे कि स्मोकलेस चूल्हा उनके घर में जल सके। तो यही है आपकी ujjwalayojna, जिसके तहत एलपीजी कनेक्शंस प्रोवाइड किए गए थे बिलो पॉवर्टी लाइन फैमिलीज को, और साथ में लगभग सोलह सौ रुपए का सपोर्ट तीन साल तक भी प्रोवाइड किया गया था ujjwalayojna के तहत। तो ये कैसे डिफरेंट है उजाला से? उजाला तो देखो इसमें एक जे और डब्लू और बढ़ा दिया आपने उज्ज्वला में, तो उज्ज्वला हो गया। तो क्या हो गया ये? ज्वाला, ज्वाला यानी आग, आग किससे चलेगी? गैस के सिलेंडर से। तो ujjwalayojna, उज्ज्वला, तो जे और डब्लू इसमें ऐड हो गया है। जे और डब्लू मिलके क्या बनाएंगे? ज्वाला। ज्वाला मतलब आग, आग मतलब गैस की टंकी से आप आग जलाओ और खाना बनाओ। समझ गए? तो दैट वाज ujjwalayojna। अब आते हैं ujjawalascheme में। तो इसमें देखो जे और डब्ल्यू के बीच में एक ए और जुड़ गया। इनफैक्ट अगर आप उजावला में देखो तो कितने ए हैं? तीन ए हैं। ए ए ए ए फॉर क्या बोला था हमने? ए फॉर हमने बोला था एबडक्शन। एबडक्शन यानी उठा लेना, उठा लेना यानी उठा के यहाँ वहां बेच दिया बच्चों को, दैट इज चाइल्ड ट्रैफिकिंग कर दी। तो ujjawalascheme के तहत चाइल्ड ट्रैफिकिंग वगैरह को हमको रोकना था, तो ये ट्रैफिकिंग को रोकने के लिए ujjawalascheme की शुरुआत की गई थी। इसमें हम रेस्क्यू, रिहेबिलिटेट, रीइंटीग्रेट करते हैं बच्चों को कि भैया ट्रैफिकिंग से बच्चों को बचाओ, उनको रिहेबिलिटेशन करो, उनको वापस उनकी जगह तक वापस पहुंचाओ। तो हमने ह्यूमन ट्रैफिकिंग या कमर्शियल सेक्सुअल एक्सप्लॉयटेशन वाले जो बच्चे हैं उनको बचाना है और वापस उनके घरों तक पहुंचाना है थ्रू ujjawalascheme। समझ गए? तो ये तीन कंफ्यूजन वाली चीजें याद रखना बहुत इंपॉर्टेंट है। उजाला, उसमें देखो तो लाइट यानी कि एलईडी बल्ब, ujjwalayojna तो ज्वाला आ गया तो डब्लू आ गया, तो ज्वाला यानी कि जे और डब्लू ऐड हो गया, ज्वाला यानी कि आग यानी कि गैस का सिलेंडर। उजावला तो देखो ए एक्स्ट्रा आ गया तो तीन तीन ए है, तो ए फॉर एबडक्शन, तो उठा लिया, दैट इज ट्रैफिकिंग। समझ गए? तो ये तीन चीजें एक साथ याद रख लेना, उजाला, उज्ज्वला और ujjawalascheme में। ठीक, तो इतनी चीजें हैं जो एटलीस्ट आपको childrenwithdifficultcircumstances में पता होनी चाहिए, साथ में इसमें inspirestrategy पता होनी चाहिए और साथ में उजाला, उज्ज्वला और उजावला में डिफरेंस पता होना चाहिए। Thank you.